दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका YouTube channel AB tech में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे बिहार में आने वाली चालीस हज़ार पाँच सौ छः पदों पर प्रधान शिक्षक भर्ती के बारे में। आप लोग समाचार पत्रों के माध्यम से इसके बारे में सुने होंगे, तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ये भर्ती कब तक आ सकती है और कौन-कौन अभ्यर्थी इसके लिए फॉर्म भर सकते हैं। फ्रेशर अभ्यर्थी इसमें फॉर्म भर पाएंगे या नहीं भर पाएंगे, क्योंकि प्रधान शिक्षक की भर्ती है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं कंप्लीट डिटेल्स आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे बिहार में जो प्रधान शिक्षक की भर्ती है, इसका विज्ञापन शीघ्र ही जारी होना है। अगर आचार संहिता नहीं लगती है अभी जल्द तो ये विज्ञापन आपका अभी आ सकता है, अदरवाइज इसमें फिर चुनाव बाद विज्ञापन आएगा। क्योंकि दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर सीटें क्लियर हो चुकी हैं। प्रशासनिक विभाग की तरफ से शिक्षा विभाग को पूरा डेटा भेजा जा चुका है, सिर्फ BPSC को इसका अधियाचन भेजना बाकी है। जैसे BPSC के पास इसका अधियाचन आएगा वैसे ये विज्ञापन जारी किए जाने की तैयारी है। ये बातें मैं हवा में नहीं बोल रहा हूँ, आप सोच रहे होंगे कि हवा में बातें कर रहे हैं, तो हवा में नहीं, आप समाचार पत्र के माध्यम से इसको आप देख सकते हैं। देखिए लिखा है कि चालीस हज़ार पाँच सौ छः प्रधान शिक्षक की भर्ती प्रक्रिया शुरू, यानी भर्ती प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, इसमें विलंब नहीं है। देखिए लिखा है शिक्षा विभाग ने सामान्य प्रशासन विभाग को भेजी अधियाचना, जल्द जारी होगा विज्ञापन। इसका विज्ञापन जल्द ही जारी होने वाला है। यहाँ पर देखिए नीचे बताया गया कि राज्य के प्रारंभिक स्कूलों में पहली से आठवीं कक्षा तक के विद्यालयों में चालीस हज़ार पाँच सौ छः हेडमास्टर या प्रधान शिक्षक की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। शिक्षा विभाग ने नियुक्ति की अधियाचना सामान्य प्रशासन विभाग को भेज दी है। सामान्य प्रशासन विभाग के माध्यम से यह अधियाचना बिहार लोक सेवा आयोग को भेजी जाएगी। उम्मीद है कि जल्द ही BPSC इसका विज्ञापन जारी करेगा और आवेदन आपसे मांग करेगा। इस तरह काफ़ी समय से लंबित चल रही इस नियुक्ति प्रक्रिया का इंतजार अब समाप्त होने वाला है। तो इंतजार अब समाप्त होने वाला है और यहाँ पर ये जो भर्ती आपके पास एक बड़ी भर्ती प्रधान शिक्षक या हेडमास्टर की देखने को आपको मिलेगी, वो भी बहुत जल्द। आपको बता दें इसके लिए अभी हाल ही में बिहार में नई नियमावली जारी की गई है। इस नई नियमावली के तहत ये भर्तियाँ की जाएंगी। यहाँ पर देखिए इसके बारे में थोड़ा सा बताया गया है कि प्रधान शिक्षकों का जिला स्तर पर अलग संवर्ग होगा। बिहार प्रारंभिक विद्यालय प्रधान शिक्षक नियमावली 2024 के अनुसार प्रधान शिक्षकों का वेतन और अन्य भत्ते का निर्धारण वित्त विभाग के परामर्श से किया जाएगा। साथ ही प्रधान शिक्षकों पर अनुशासनात्मक कार्रवाई के लिए विस्तृत दिशा निर्देश सामान्य प्रशासन विभाग से विचार विमर्श कर जारी कर किए जाएंगे।
प्रधान शिक्षकों का जिला स्तर पर एक संवर्ग होगा, इनका पद स्थानांतरणीय होगा। इन शिक्षकों का जिले के अंदर और जिले के बाहर दोनों तरीके के स्थानांतरण हो पाएगा, यानी इनका ट्रांसफ़र भी हो जाएगा, कोई दिक्कत इसमें नहीं होगी। तो इसमें जो है आपको 2024 नियमावली के अनुसार भर्ती देखने को मिलेगी, मौका अच्छा है। लेकिन आपको बता दें ये भर्ती सभी अभ्यर्थियों के लिए नहीं रहेगी, क्योंकि यहाँ पर एक एक्सपीरियंस का जो है कंडीशन रखा गया है। अब क्या एक्सपीरियंस है वो यहाँ पर देखिए, नीचे बताया गया है कि राज्य के प्रारंभिक स्कूलों में कार्यरत शिक्षकों को इस नियुक्ति में आवेदन करने का मौका मिलेगा। इसके लिए न्यूनतम आठ वर्ष की सेवा जो है पूरी होनी चाहिए। आठ वर्ष की अगर आपकी सेवा है तभी आप इसमें आवेदन करने के लिए पात्र माने जाएंगे। पिछले सप्ताह ही बिहार प्रारंभिक विद्यालय प्रधान शिक्षक नियमावली 2024 को राज्य कैबिनेट की स्वीकृति मिली है। तो अभी इस नियमावली को हाल ही में स्वीकृति मिली है। इसके अनुसार अगर आपका आठ वर्ष का एक्सपीरियंस है तभी आप इस भर्ती में आवेदन कर पाएंगे, अन्यथा नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर भी देखिए हाईलाइट करके दिया गया है कि आठ साल न्यूनतम सेवा करने वाले शिक्षक ही इस भर्ती के लिए पात्र होंगे। और इस भर्ती में भी शिक्षकों की तरह ही तीन अटेम्प्ट लगाए गए, यानी तीन बार एक अभ्यर्थी को मौका मिलेगा। अगर तीन बार में क्वालिफाई नहीं पर कर पाते हैं इस BPSC एग्जाम को तो आगे कोई भी भर्ती में उनको मौका नहीं मिलेगा। अभी इसका परीक्षा पैटर्न और बाकी डिटेल्स जो है जारी नहीं की गई हैं। यथा समय ये सारी चीज़ें जारी की जाएंगी तो आप लोग चैनल के माध्यम से उन सारी चीज़ों को देख पाएंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।